भाईया लगता है भावी के पेट में हाथ ही घोड़े हैं कैसे लपक लपक के लड़ू खा रही है अरे चुप रहे भे कहीं उसने सुन लिया तो इतने जूते मारेगी के सर पे एक बाल नहीं बचेगा अरे भाई साफ अरे चलो ना भाई साफ क्या है आगे पैसे वैसे लाए हो या खाली जोला ही लाते आए हो कैसी बाते करती हो रानी भला मैं खाली जोला लटका है घर आने की हिम्मत कर सकता हूँ भला भावी खाली जोला लाएंगे तो मार नहीं खाएंगे क्या मेरा मतलब कभी-कभी ऐसा हो जाता है कमाई नहीं हो तो पब्लिक का पाकिक मार के बास चुकर यार आज क्या खाने के जूते खिलवाने कह राता है यह लो रानी पूरे 90-90 रुपे ले आया हो मैं मेरा मतलब है इतने सारे लड़ू आये कहां से पड़ोस में कोई मर गया है क्या हटो जी मैं मरे हुए मुर्दों के खैरात के लड़ू क्यों खाने लगी वो तो तुम लोगों ने आने में देर कर दी मुझे बहुत जोरों की भूख लगी थी मैंने ठोकरमल हलवाई की दुकान से थोड़े से लड़ूमंग वाली है थोड़े से क्या मेरा बतलब यह है कि हम दोनों के लिए खाना तो बनाया होगा अच्छा तो मैं बनाऊंगी औरे मेरे भाग इतने फूट गये है क्या भी खाना पकाना भी मैं शुरू कर दूँ रसोई खुली पड़ी है सबजी काक कर चूला जला कर आता गून कर रोटी और भाजी बना लो जरह ज्यादा बनाना मुझे भी फूख लगी है वो तो ठीक है लेकिन एक आसा लटू अगर क्यो मरे जा रहे हो बड़ी मुश्किल से मैंने दो किलो लटू मंगौय है अभी तो मेरा ही पैट नहीं भरा मुझे लटू दो, मुझे लटू दो, हट पेट है कि गोदान क्या का का, मैं गोदाम हूँ गोदाम नि, गोदान गोदान वो भावी क्या हुआ रास्ते में गोदान में खाना बढ़ रहा था तो मैंने भाई साब को बोला खा लेते हैं अच्छ होता लगर माने निए भावी भावी लड्डू में मक्षी भावी यह मक्षी वाला लड्डू मांग रहा है चुक करना यार तेरी भावी की आँखों में तो वैसे भी सिखड़ी भड़क रही है इससे पहले के वह हमें कबाब की तरह सेख डाले यहां से चल परते हैं चल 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 मोहे पनघट पे नंदलाल छेड़ गयो रे मोहे मेरे पनघट पे सबजी पकाए गयो रे हाई सहाब यह पनघट के साथ एक लंबा सा घूंगट भी डाल लोगे न तो गाने में बहुत मज़ा आएगा क्या बकता है रे तू सज कहता हूँ कान में बाली नाक में नथनी मांग में सिंदूर कमीश की जगह चोली धोती की जगह साड़ी पहलो तो आधे मर्द से पूरी और बंग जाओगे देख देख तू बकवाज बंकर वरना सर फोड़ दूगा धर में अले तिल-फिला तो मातर तो फोड़ निसकते मेरा सर क्या फोड़ोगे जबसे मा मरीय हमारी तक्दीर ही फूट गये, बाहर गाना गाते, घर में आकर खाना पकाते, बाहर हमको पब्लिक पैसे देती है, और यह घर में आकर तुमारी पतनी से रोकी के लिए भीग मांगनी पड़ती है, देख भोले, देखूं क्या, अरे तुमारे पास दिखाने को यह सिर्फ गपे ही हाथ पे जा रहे हो, इस चलना यार, बदना शामत आ जाएगी, आया आया रानी, रानी, तुम बाहर जाकर खुली अवा में आराम से बैठो, मैं तस मिनिट में गर्मा गर्म पूरियां तुमारे हुदूर में पेश करता हूँ, बड़ा बेशरम भाई है पतनी का, पती कहीं का, क्या बक्ता है तु, तुमने मुझसे कुछ कहा, अरे नहीं, नहीं, रानी, मैं तुम्हें कुछ कहने की इमत कर सकता हूँ, बला, अच्छा, मैंने सुबह तुम्हें जो कुछ कहा था, वो याद है, क्या कहा था, तुम्हारा सर, वो अपने जैसा सर ह उसमें चीजी जितना भेजा नहीं है, क्या आप कहा था? फिल्कुछ सही कहा भावी आपने, अगर इनको भेजा होता, तो आज इस घर का नक्षा ही कुछ और होता है अरे तु अपनी बगवाज बन करता या नहीं? क्या कहा था तुमने? मैंने कहा था, बच्पन में जो तुम्हारा छोटा भाई मर गया था ना, उसकी पत्नी को लेकर आना है ये लो पैसे, और उसे ले आओ लेकिन इतने थोड़े से पैसों में आना जाना कैसे होगा रानी? क्यों नहीं होगा? जाते वक्त तुम ट्रेन के उपर बैठके जाना, उसे घर से स्टेशन तक टांगे में बिठा कर लाना, फिर उसे भी ट्रेन के छट पर बिठा कर ले आना समच रहे ना? चलो जाओ एक और मुझीबत आ रही है, वो भी अगर भावी की टककर की निकली तो तो तीन कीजे के चार का खाना बनाना पढ़ा अरे चुबी कर, जब भी सोचता है उल्टा सोचता है, जा मेरे कपड़े निकास कौन से, वो जो दोडिक आख दे चुरा के लाएते आहाँ, वही यह यह शरम, वह हया, तेरी इतनी हम्मत के आज तु मेरे सामने ख़़ाओकर सिगरेट पी रहा है लो, मैं क्या तुमसे ढरता हूँ क्या, अरे आज तो मैं सिगरेट पी रहा हूँ कल से मैं तुम्हारे सामने शराप पीऊँगा, घर में चमपा भाई को लाकर नाच कराऊँगा, दुनिया भर की बदमाशिया करऊँगा, अरे तुम देखते तो जाओ क्या, तु, तु मेरे सामने बदमाशिया करेगा? हाँ, जुआ खेलूँगा, गुंडा घर्दी करूँगा, मैं किसी के बाप से डरता हूँ, क्या? तुबर, तु मेरे सामने दुनिया की हर बुराई करेगा, और मैं तेखता रहूँगा, मैं तुझे इसांते माना भूँगा वा, भाईया, आज तुमने पहली बार हाथ उठाया है, इस उठे हुए हाथ को गिरने मत देना, ये मर्दानगी का छंडा है, आज पहली बार तुमने सुबूत दिया है कि तुम बुजदिल नहीं हो, मर्द हो, इस मर्दानगी के हथियार को तलवार की तरह चलाओ भाईया घर की चार दिवारी में बहुत जल्म बनता है, उसका सरवनाश कर डालिये, अपनी मासूम, बेजुबान भावी, अत्याचार की चक्की में सुबह शाम पिस रही है, उसे बचा लो या उसे बचा लो, वो बड़े घर की बच्ची है, गरीबों के घर में उस पर जल्म होगा तो गरीबी बदनाम हो जाएगी, आज गरीबों की हिजद तुम्हारे हाथ में है, जै बजरंग बली बोलकर हमला कर दीजे, और गरीबी की हिजद को दाग लगने से बचा लो बचा लो, बचा लो अरे बाभ भूले, तुने मेरे हाथ की बेधारी तलवार को धार लगा दी बेटे, उस दिली की बच्टी से बं, मेरी आखे खोल दी, वहां जाके खबराना नहीं भाई याँ, राष्ते में बजरंग बली का नारा लगाते चलो, जै बजरंग बली, जय बादान बली, जय बादान बली दीदी, क्या है, दीदी ये तार कब आया, पर्सो आया था, पर्सो, आपने मुझे बताया क्यों नहीं, आवाज नीची कर, और ये आखे है न, जरद छोटी करके बाद कर, वहना दो उंगलियों से तर ये आखे निकाल दा लोगी, समझी, आज आप मेरी जान क्यों ना ले ले मैं ये पूछ कर रहाँगी कि आपने मुझे इस तार के बारे में बताया क्यों नहीं, стоит, आज तो मैं तेरी ऐसी मरमद करूगी कि, तो तो ये देंड़यू मुझे देना, आज मरमत मैं करूँगा, हड़िया मैं तोड़ूगा, तुम्हारे हाथों में इतना दम है के डंडा भी उठा सको, अरे ये बर्सों से सोया हुआ हाथ आज जागा है, है लोकी, इनरा, अब देखना, ये हाथ का डंडा किर्केट बैट की तरह कैसे काम करता है, लब मुझे दो, ये लो, और आज इसकी ऐसी मरमत करो कि इसकी हड़ियों का पानी पानी हो जाए, बिल्कुल, पहले तो हड़ियों का पानी बनाऊंगा, फिर उस पानी से नहाऊंगा, फिर चमड़े का तॉलिया बनाके उससे अपना बरन पहुँँगा, क्यों भोले, क्या मझेशा कर रहो, तुम्मझा को खराब नहीं हो गया, जिमाग खराब नहीं हुआ है, आज पहली बार दिमाग... जुछ गुछ भाइगी। लड़ी खाएगी। जुछ भाइगी। जुछ झामोलों के काम करने वाली उस मासूम लड़ी पर दिल्भर गुछ दुछ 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 दुछ। ये दीदी के साथ ठीक नहीं कर रहे है। अरे तुम किस मिट्टी की बनी हुई हो। उस मिठाईवाले के पैसे चुकाते चुकाते हमारी कमज दूड़ गई। छोड़ा बहुत व्याज तो वसुन करने दो। वावज़ाब, ना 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 तुस्ते तो मुझे बारा साल के बतले लेने। मुझे माफ करतो, मुझे। तुम चोक कोँए मैं करूँगी। इस गर की नागरानी बन कर रहूंगी। मत मारो मुझे। माफ ही मुझे से नहीं। उस आसुम लड़की से मांग, जा। मुझे माफ कर दी बेटी, माफ करूँए। नहीं नहीं। अब मैं तुछ पर जुम कभी नहीं करूँगी, कभी नहीं करूँगी नहीं नहीं दीदी, आप तो बड़ी हैं, ये आप क्या कह रही हैं तो खाव कसम, कि आज के बाद तुम्हारे इस सारे नखने अडग बन एक सीधी साधी घरे लू, और अजबन के इस घर में रहोगी और साम जैसी लंबी जबान को अपने मूँ के बिल में हमेशा के लिए कैद करके रखोगी, खाव कसम मैं कसम खाते हूँ, आज के बाद मैं सुधर जाओगी, जैसे आप कहेंगे वैसा करूँगी जीगा है, हाँ बोल बेटी, तू क्या कहती है बड़े भाईया, मुझे मेरे जीजा जी के पास ले चली है, उनकी तबियत बहुत खराब है मैं आप से हाथ जोड़कर प्रार्तना करती हूँ, मुझे उनके पास बाच आ दीज़ए बहने, आप नहीं जोड़ते हैं, खुकम करो, अर बहने अपने भाईयों से भीग थोड़ी मांगती हैं, अधिकार मांगती हैं मैं खुद तुमको तुम्हारे घर पर बड़ी इज़ट से छोड़ किया हूँगा, क्यों माईता अहां, बोला बिल्कुल ठीक कह रहा है, जाओ, जाकर तेयार हो जाओ, और सुनो, अपना चैरा थोड़ा साफ कर लो, आसों के साथ नाग बहबैकर पूरा चैरा गिला कर लिया है, जाओ और तुम खड़े-खड़े मुह क्या देख रही हो, अब जाओ ठोकर मलहलवाई के पास, और मेरे लिए दो किलो लड़ू ले आओ, जाओ ये क्या किया भाई साब आपने, और फिर लड़ू खाने भेज दिया उसको, आज से लड़ू हम खाएंगे